ये काग जी महबबत हमारी आदतों से परे है, हम सदाकतों के दिवाने हैं और हमें कोई बात नहीं ये दुनिया में तराजू आते होंगे तौलने मापने के काम, कोई हमारी महबबत माप सके, किसी तराजू की आउकात नहीं मैं जिसके इस्क की खातिर पूरी दुनिया में बदनाम हुआ, वो पीछे मुड़े ही मेरी जिन्दगी से गुजर गया कि वो बिना पीछे मुड़े ही मेरी जिन्दगी से गुजर गया और कन पटीप जब उसके बंदू की नौक रखी गई, वो मुझे अपना कहने से मुकर गया बहुत देखे हैं आसिक आज कल के इस्क करने वाले, जो जिन्दगी भर साथ रहने का वादा करते हैं एक वक्त गुजरता है जनाब, के एक वक्त गुजरता है जनाब और फिर वो मेलों में भी मूँ फिड लिया करते हैं मेरे हिस्से की कमाई जो इन गद्दारों को नहीं मिलती तो मुझे मारने की साजसें रची जाती हैं ये गीदर कुटे की मौत मरते हैं फिर इनकी लासें लावार इस करार दी जाती हैं ये नागरवाला उनका वहम तोड़ कर दिखा देगा जो समझते थे कि आसमान नहीं चू सकता अपनी दम पर जीतना होता है मेरे भाई जिन्दगी में जितने भी आते हैं सभी बंदे बदल जाते हैं कि अपनी दम पे जीतना होता है मेरे भाई जिन्दगी में जितने भी आते हैं सभी बंदे बदल जाते हैं और घर से समसान घाट तक भी कोई पूरा साथ नहीं देता वहाँ भी कंदे बदल जाते हैं हम दुस्मनों के खून से लेख लिखते हैं हम उसे जिंदा नहीं छोड़ते हैं जो हमारे लिए बत्तमीज है हम दुस्मनों के खून से लेख लिखते हैं हम उसे जिंदा नहीं छोड़ते जो हमारे लिए बत्तमीज है लिखकर परवतों को भी डहला देगी मेरी तरह मेरी कलंबी दलेरी की मरीज है इसलिए पागलों से दोस्ती है क्योंकि डरते हैं तो समझदारों से क्योंकि डरते हैं समझदारों से दुस्मनों से खौफ नहीं है जनाब बस खौफ है गदारों से बात बात पर साले बोलते हैं जूट चाटते हैं पैर जब भेद जाते हैं फूट के बात बात पर साले बोलते हैं जूट चाटते हैं पैर जब भेद जाते हैं फूट जान चली जाए पर जुबान न जाए बोलती है जुबान साफ साफ दो टूक जब मुकावला करना दुनिया की आवकात से परे हो जाता है तब ये दुनिया रुकावटें लाती है कि जब मुकावला करना इस दुनिया की आवकात से परे हो जाता है तब ये दुनिया रुकावटें लाती है रुकावटें लेया ये भी जाट की जाती है एक एक खूबसूरती पहचानना सीख हर चीज में तो जिन्दगी सवर जाएगी वरना घर में लगी दीवारें भी सर फोड़ने की कामाएंगी और एक कि जब हकीकत के नगाडे बजेंगे तब हुकूमत हमारी होगी अदालत भी तुमारी होगी वकालत भी तुमारी होगी पर जमानत हमारी होगी और एक थोड़ा देश के लिए कहना चाहूँगा कि उडाले कितना भी धुआ आसमान तो नहीं बनेगा कि उडाले कितना भी धुआ आसमान तो नहीं बनेगा और ढौंग कर ले कितना भी सुन पड़ासी हिंदुस्तान तो नहीं बनेगा और एक छोटी सी गजल है मेरी उसके नहाने के बाद जम मैं उसके साबन से मिला उसके नहाने के बाद जम मैं उसके साबन से मिला तो साबन उसका उसके जिस्म की महक से महक रहा था उसके नहाने के बाद जम मैं उसके साबन से मिला तो सावन उसका उसके जिस्म की महक से महक रहा था और पानी से दो बातें की तो पता चला पानी नसे में था और पानी से दो बातें की तो पता चला पानी नसे में था हमसे बातें करने में बहक रहा था और मैंने कहा उससे महबत है मुझे तो उससे जुड़ा जर्रा जर्रा मुसे लड़ने के लिए देख रहा था सुक्रिया